28 राज्यों के राज्यपाल का नाम नवंबर 2021 तक अपडेटेड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो। फ्रेंड्स, वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पंजाब के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन ए बनवारी लाल पुरोहित पंजाब के राज्यपाल का नाम है, ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स, साथ साथ में मैं आपको फ़ोटो भी शो कर रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें और अच्छे से समझ में आए। और फ्रेंड्स, अगर यहाँ यहाँ पे बात हुई है पंजाब की तो हम पंजाब की राजधानी देख लेते हैं, चंडीगढ़ राजधानी है। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन बी थावरचंद गहलोत। थावरचंद गहलोत जो है ये कर्नाटक के राज्यपाल का नाम है। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है कर्नाटक की, कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन बी मंगूभाई छगन भाई पटेल। मंगूभाई छगन भाई पटेल मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं। अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की राजधानी, वो है भोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन ए रमेश बैंस झारखंड के राज्यपाल हैं। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें झारखंड की राजधानी की, वो है रांची। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हरियाणा के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन ए बंडारू दत्तात्रेय। बंडारू दत्तात्रेय हरियाणा के राज्यपाल हैं। हरियाणा की राजधानी की बात करते हैं, वो है चंडीगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन बी गुरमीत सिंह उत्तराखंड के राज्यपाल हैं। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें उत्तराखंड की राजधानी की, वो है देहरादून। दो राजधानियां हैं, एक देहरादून है जो कि शीतकालीन राजधानी है और दूसरी राजधानी है गैरसैंण जो कि समर कैपिटल है, यानी कि ग्रीष्मकालीन राजधानी है उत्तराखंड की। ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स, आपके लिए ना एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। फ्रेंड्स, हमारा ना करंट अफेयर का चैनल लॉन्च हो चुका है, जहां पे आप डेली करंट अफेयर बिल्कुल डिटेल में पढ़ सकते हो। डिटेल में फ्री पीडीएफ हर दिन दिया जाता है। हमारे चैनल का नाम है करंट अफेयर्स बाय रवि और ट्रेंडिंग जीके बाय रवि हमारा डेली जीके का चैनल है। आप दोनों चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तमिलनाडु के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका option D R N Ravi. R N Ravi जो हैं ये तमिलनाडु के राज्यपाल हैं, ये आपने याद रखना है। अगर हम बात करें तमिलनाडु की राजधानी की फ्रेंड्स, वो है चेन्नई, ये भी आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, मणिपुर के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी ला गणेशन मणिपुर के राज्यपाल हैं। अगर हम बात करें मणिपुर की राजधानी की, वो है इम्फाल।
नेक्स्ट क्वेश्चन, गोवा के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका option D P S Sreedharan Pillai Goa के नए राज्यपाल हैं। गोवा की राजधानी की बात करें, पणजी राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल हैं। अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश की राजधानी की, दो राजधानियां हैं, एक है शिमला जो कि समर कैपिटल है यानी कि ग्रीष्मकालीन राजधानी है, दूसरी है धर्मशाला, धर्मशाला है विंटर कैपिटल। ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स, और कम से कम अपने दस फ्रेंड के साथ जरूर इस वीडियो को शेयर करना। अगला क्वेश्चन, मिजोरम के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है option C Hari Babu Kambhampati. Hari Babu Kambhampati Mizoram के राज्यपाल हैं। मिजोरम की राजधानी की बात करें, आइजोल राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिपुरा के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन सी सत्यदेव नारायण आर्य। सत्यदेव नारायण आर्य त्रिपुरा के नए राज्यपाल हैं। राजधानी है अगरतला, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन, असम के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन ए जगदीश मुखी असम के राज्यपाल हैं। अगर हम बात करें असम की राजधानी की फ्रेंड्स, वो है दिसपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओडिशा के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन बी गणेशी लाल जो है फ्रेंड्स ये ओडिशा के राज्यपाल हैं। अगर हम बात करें ओडिशा की राजधानी की फ्रेंड्स, वो है भुवनेश्वर। फ्रेंड्स ना वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ना एक लिंक दिया हुआ मैंने, लिंक है मेरे वेबसाइट का जिसका नाम है Ravi study I Q G K dot com. Google पे गूगल करना है आपको Ravi study I Q G K dot com, ठीक है फ्रेंड्स। वहाँ पे जाके फ्रेंड्स आप ये सभी क्वेश्चन बाद में पढ़ सकते हो, मतलब वो नोट्स है मेरे, जो नोट्स मैंने बनाए हैं उसी का लिंक है, मतलब जितनी मर्जी बार आप पढ़ सकते हो, बिल्कुल फ्री है आपके लिए, Ravi study I Q G K dot com. अगला क्वेश्चन, अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है option C B D Mishra Arunachal Pradesh के राज्यपाल हैं। अगर फ्रेंड्स हम बात करें अरुणाचल प्रदेश की राजधानी, वो है फ्रेंड्स ईटानगर। अगला क्वेश्चन है हमारा, आंध्र प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी विश्वभूषण हरिचंदन आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं। आंध्र प्रदेश की हम राजधानी की अगर बात करें, आंध्र प्रदेश भारत का एक ऐसा राज्य है जिसकी तीन राजधानियां हैं। विशाखापट्टनम कार्यपालिका राजधानी है, अमरावती विधायी राजधानी है, कुरनूल जो है तीसरी राजधानी है जो कि न्यायिक राजधानी है आंध्र प्रदेश की। ये आपने याद रखना है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, बिहार के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन बी फागू चौहान बिहार के राज्यपाल हैं। बिहार की राजधानी है पटना। नेक्स्ट क्वेश्चन, केरल के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन डी आरिफ मोहम्मद खान केरल के राज्यपाल हैं। राजधानी की बात करें तिरुवनंतपुरम केरल की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा, महाराष्ट्र के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन ए भगत सिंह कोश्यारी महाराष्ट्र के राज्यपाल का नाम है। बात करें अगर हम महाराष्ट्र की राजधानी की फ्रेंड्स, वो है मुंबई। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन डी कलराज मिश्रा राजस्थान के राज्यपाल हैं। राजधानी की बात करें जयपुर राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघालय के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन डी सत्यपाल मलिक मेघालय के राज्यपाल हैं, ये आपने याद रखना है। अगर हम बात करें मेघालय की राजधानी की फ्रेंड्स, वो है शिलोंग। अगला क्वेश्चन, नागालैंड के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए जगदीश मुखी नागालैंड के रा-, नागालैंड के राज्यपाल हैं, लेकिन फिर अतिरिक्त प्रभार दिया गया है आर एन रवि को और राजधानी है कोहिमा। अगला क्वेश्चन है, सिक्किम के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन ए गंगा प्रसाद जो हैं ये सिक्किम के राज्यपाल हैं। राजधानी की बात करें गैंगटोक राजधानी है सिक्किम की। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन सी अनुसुईया उइके छत्तीसगढ़ के राज्यपाल हैं। और अगर हम छत्तीसगढ़ की राजधानी की बात करें नया रायपुर छत्तीसगढ़ की राजधानी है। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन सी आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश की राज्यपाल हैं, ये आपने याद रखना है। अगर राजधानी की बात करें लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेलंगाना के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी तमिलिसाई सुंदरराजन तेलंगाना की राज्यपाल हैं, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें तेलंगाना की राजधानी वो है हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन सी जगदीप धनखड़ पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हैं। राजधानी है पश्चिम बंगाल की कोलकाता। अगला क्वेश्चन, गुजरात के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन सी आचार्य देवव्रत गुजरात के राज्यपाल हैं। राजधानी है गांधीनगर। फ्रेंड्स ये भारत के जो 28 राज्य थे उनके राज्यपाल मैंने आपको बता दिए। तो फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि आज की डेट में भारत में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो मैं आपको जो कुछ केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनके राज्यपाल हैं या फिर प्रशासक हैं या उपराज्यपाल हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो पुडुचेरी के उपराज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है तमिलिसाई सुंदरराजन। अगला क्वेश्चन हमारा, दिल्ली के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है अनिल बैजल। अंडमान निकोबार के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है देवेंद्र कुमार जोशी। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है मनोज सिन्हा। लद्दाख के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है श्री राधा कृष्ण माथुर। अगला क्वेश्चन है, चंडीगढ़ के प्रशासक का क्या नाम है? आंसर है बनवारी लाल पुरोहित। दादरा और नगर हवेली दमन दीव के प्रशासक कौन है? श्री प्रफुल्ल पटेल। लक्षद्वीप के प्रशासक का क्या नाम है? श्री प्रफुल्ल पटेल। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 36 क्वेश्चन करवाए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। फ्रेंड्स मेरी हमेशा कोशिश ये रहती है फ्रेंड्स मैं आपको बिल्कुल नॉन स्टॉप पढ़ाऊँ, कम टाइम में ज़्यादा कॉन्टेंट दूँ। और फ्रेंड्स आपको अगला वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं आपको आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा फ्रेंड्स, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि डेली करंट अफेयर का हमारा चैनल लॉन्च हो चुका है जिसका नाम है current affairs by Ravi, current affairs by Ravi. इस चैनल को फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और एक और चैनल है हमारा फ्रेंड्स जिसका नाम है ट्रेंडिंग gk बाय रवि, इस चैनल को भी आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। दोनों का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और फ्रेंड्स सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए ये है कि जल्दी ना हमारी बुक लॉन्च होने वाली है। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, हमारी जो बुक होगी gk की और साइंस की, हर एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहेगी। फ्रेंड्स हमने कंप्लीट सिलेबस करवाया होगा अपनी बुक में। और फ्रेंड्स आपको ना एग्ज़ाम में 90% से ज़्यादा क्वेश्चन जो होंगे डायरेक्टली आपको हमारी बुक से देखने को मिल जाएंगे। रवि gk के नाम से ही बुक लॉन्च होगी। इसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप मेरे website Ravi study I Q G K dot com से जाके बाय कर सकते हो इस बुक को। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.